चैत्र या शारदीय नवरात्रि यानी नौ दुर्गा में नौ दिनों में नौ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा होती है। माता दुर्गा के नौ स्वरूपों में प्रथम प्रतिपदा की देवी हैं माता शैलपुत्री। नवरात्र के पहले दिन देवी शैलपुत्री का पूजन किया जाता है। माँ दुर्गा को सर्वप्रथम शैलपुत्री के रूप में पूजा जाता है। इसके बाद उनकी पौराणिक कथा या कहानी पढ़ी या सुनी जाती है। आओ जानते हैं माता शैलपुत्री की पावन कथा। आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें, कमेंट में ज़रूर बताएँ आपको यह कथा कैसी लगी। वंदे वांछित लाभाय चंद्रार्थकृत शेखराम वृषारूढ़ाम धूलधराम शैलपुत्रीम यशस्विनीम। शैलपुत्री माँ का वाहन वृषभ है, इसलिए यह देवी वृषारूढ़ा के नाम से भी जानी जाती हैं। इन देवी ने दाएँ हाथ में त्रिशूल धारण कर रखा है और बाएँ हाथ में कमल सुशोभित है। माता सती ने हिमालय के वहां पुत्री के रूप में जन्म लेने के कारण उनका नामकरण शैलपुत्री हुआ। एक बार जब प्रजापति ने यज्ञ किया तो इसमें सारे देवताओं को निमंत्रण किया। भगवान शंकर को नहीं निमंत्रण मिला। सती यज्ञ में जाने के लिए विकल हो उठी। शंकर जी ने कहा कि सारे देवताओं को निमंत्रित किया गया है, उन्हें नहीं, ऐसे में वहां जाना उचित नहीं है। सती का प्रबल आग्रह देखकर शंकर जी ने उन्हें यज्ञ में जाने की अनुमति दे दी। सती जब अपने मायके पहुंची तो सिर्फ मां ने ही उन्हें स्नेह दिया। बहनों की बातों में व्यंग और उपहास के भाव थे। भगवान शंकर के प्रति भी तिरस्कार का भाव था। सती के पिता दक्ष ने भी उनके प्रति अपमानजनक वचन कहे। इससे सती को बहुत दुख और क्लेश पहुंचा। वे अपने पति का यह अपमान सह नहीं सकी और योगाग्नि द्वारा अपने को जलाकर भस्म कर लिया। इस दारुण दुख से व्यथित होकर भगवान शंकर के गण वीरभद्र ने उस यज्ञ का विध्वंस कर दिया। भगवान शंकर ने यज्ञ स्थल पर पहुंचकर राजा दक्ष का सिर काट दिया। माता सती की लाश को शंकर जी अपने कंधे पर लेकर इधर उधर दूर दूर तक भ्रमण करने लगे। श्री हरि विष्णु से उनका यह दुख सहा नहीं गया तो उन्होंने सती के शरीर को अपने चक्र से कई टुकड़ों में कर दिया। सती की देह के अंग जहां जहां गिरे वहां पर कालांतर में शक्तिपीठ निर्मित हो गए। यही सती अगले जन्म में शैलराज हिमालय की पुत्री के रूप में जन्मी और शैलपुत्री कहलाई। पार्वती और हेमवती भी इसी देवी के अन्य नाम हैं। शैलपुत्री ने कठिन तप करके पुनः शिव जी को प्राप्त कर लिया था। शैलपुत्री शिव जी की अर्धांगिनी बनी।
तो दोस्तों मित्रों, यह थी माता शैलपुत्री की कथा। आशा करता हूं आपको पसंद जरूर आई होगी। आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जरूर बताएं आपको यह कथा कैसी लगी। इसी के साथ विदा लेते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री कृष्ण।